नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। बिहार का मुजफ्फरपुर का वो आंखफोड़वा कांड जिसे आप अब तक शायद नहीं भूल पाए होंगे। आपको बता दें कि इसको लेकर एक नया जो है एंगल सामने आया है। अब CM nitish kumar पर गाज गिरी है। आपको बता दें कि CM nitish kumar इन दिनों कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं और डॉक्टरों की देखरेख में हैं। ऐसे में CM nitish kumar की अगली सुनवाई जो है 18 जनवरी को होनी है। चलिए विस्तार से बताते हैं कि किस तरह के मुश्किलें जो है CM nitish kumar सहित कई मंत्रियों पर होने वाली है। विस्तार से इस खबर की पूरी जानकारी देते हैं। मुजफ्फरपुर आई हॉस्पिटल कांड में सोमवार को कोर्ट ने CM nitish kumar समेत कई मंत्री, पदाधिकारियों और डॉक्टरों पर परिवाद दायर कराया है। उक्त परिवाद आचार्य चंद्र किशोर परावर्तन ने द्वारा दायर कराया गया है। इस परिवाद में मुख्यमंत्री के अलावा स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे, मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, तिरहुत प्रमंडल के आयुक्त Mahir Kumar Singh, DM Pranav Kumar, CS doctor Vinay Kumar Sharma समेत हॉस्पिटल के डॉक्टर और प्रबंधन का नाम शामिल है। कोर्ट ने सुनवाई के लिए अगली तारीख 18 जनवरी को रखी है। परिवाद में कहा गया है कि सरकार द्वारा पीड़ितों को मुआवजे का आश्वासन तो मिला, पर मुआवजा अब तक नहीं मिला है। तो मुआवजे की मांग को लेकर ये परिवाद जो है CM nitish kumar समेत कई मंत्रियों पर और अधिकारियों पर दायर की गई है। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर का आंखफोड़वा कांड वो कांड था जहां पर आंखों की रोशनी को ठीक करने के लिए गए मरीजों के आंख की रोशनी चली गई है और कई पीड़ित ऐसे हैं जिनके जीवन यापन की मुश्किलें जो हैं अब लगातार बनी हुई है, क्योंकि अब तक उनकी आंखों की रोशनी नहीं आई है। आ, सरकार ने एक कमेटी भी बनाई थी इसकी जांच के लिए, लेकिन जांच, जांच को अभी तक जो है पूरी प्रक्रिया नहीं हो पाई है कि जांच में किस तरह डॉक्टर की गलती है, तमाम जो जानकारियां अब तक साझा नहीं किया गया है, किस तरह के सजा के प्रावधान दिए गए हैं, ये तमाम जानकारियां अब तक सामने निकल कर नहीं आई है। हालांकि इससे परेशान मरीजों ने अब जो है परिवाद दायर कर दिया है CM nitish kumar, मंगल पांडे और मुख्य सचिव जो स्वास्थ्य विभाग के हैं उनके खिलाफ। अब देखना यह है कि 18 जनवरी को जो सुनवाई होती है मुआवजे को लेकर, उसमें क्या कुछ नए प्रावधान सामने आते हैं, क्या सरकार ने आश्वासन दिया है, कब तक ये मुआवजा जो है उन पीड़ितों तक पहुंच जाएगा। इस कारण आज पीड़ित परिवार द्वारा यानी कि सोमवार को धरना प्रदर्शन करने को विवश हो गए, फिर भी कोई सुनने वाला नहीं। 22 नवंबर को अस्पताल में साफ सफाई की बिना उचित व्यवस्था के पैंसठ मरीजों की आंखों का ऑपरेशन किया गया था, जो मानक के अनुरूप नहीं था। इस कारण 15 लोगों को अपनी आंख एक आंख गंवानी पड़ी और 2 दर्जन लोगों को इन्फेक्शन हो गया था। इससे हर स्तर पर लापरवाही बरती गई है। हम आपको बता दें कि बिहार का शिक्षा और स्वास्थ्य विभाग हमेशा ही सवालों के घेरे में रहता है। स्वास्थ्य विभाग की कई लापरवाहियां सामने आती हैं। ऐसे में मुजफ्फरपुर का वो कांड जिनमें कई लोगों की आंखों की रोशनी चली गई, कई लोगों की आंखों में इन्फेक्शन हो गया, अब ये मामला जो है एक बार फिर तुल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। आप इस पूरे विषय पर अपनी राय रखिए। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।